देवताओं द्वारा श्री राम की स्तुति, श्री राम का उन्हें वरदान देना तथा राम राज्य का वर्णन। शेष जी कहते हैं, मुने, जब श्री रामचंद्र जी का राज्याभिषेक हो गया तो राक्षस राज रावण के वध से प्रसन्नचित हुए देवताओं ने प्रणाम करके उनका इस प्रकार स्तवन किया। देवताओं की पीड़ा दूर करने वाले दशरथ नंदन श्री राम, आपकी जय हो। आपके द्वारा जो राक्षस राज का विनाश हुआ है, उस अद्भुत कथा का समस्त कविजन उत्कंठापूर्वक वर्णन करेंगे। भुवनेश्वर, प्रलय काल में आप संपूर्ण लोकों की परंपरा को लीला पूर्वक ग्रस लेते हैं। प्रभो, आप जन्म और जरा आदि के दुखों से सदा मुक्त हैं। प्रबल शक्ति संपन्न परमात्मन आपकी जय हो। आप हमारा उद्धार कीजिए, उद्धार कीजिए। धार्मिक पुरुषों के कुल रूपी समुद्र में प्रकट होने वाले अजर अमर और अच्युत परमेश्वर आपकी जय हो। भगवान आप देवताओं से श्रेष्ठ हैं। आपका नाम लेकर अनेकों प्राणी पवित्र हो गए। फिर जिन्होंने श्रेष्ठ द्विज वंश में जन्म ग्रहण करके उत्तम मानव शरीर को प्राप्त किया है, उनका उद्धार होना कौन बड़ी बात है। Shiva और Brahma जी भी जिनको मस्तक झुकाते हैं, जो पवित्र यव आदि के चिन्हों से सुशोभित तथा मनोवांछित कामना एवं समृद्धि देने वाले हैं, उन आपके चरणों का हम निरंतर अपने हृदय में चिंतन करते हैं। यही हमारी अभिलाषा है। आप कामदेव की भी शोभा को तिरस्कृत करने वाली मनोहर कांति धारण करते हैं। परम पावन दयामय, यदि आप इस भूमंडल को अभयदान ना दें तो देवता कैसे सुखी हो सकते हैं? नाथ, जब जब दानवी शक्तियां हमें दुख देने लगे, तब तब आप इस पृथ्वी पर अवतार ग्रहण करें। विभो, यद्यपि आप सबसे श्रेष्ठ अपने भक्तों द्वारा पूजित अजन्मा तथा अभिकारी हैं, तथापि अपनी माया का आश्रय लेकर भिन्न भिन्न रूपों में प्रकट होते हैं। आपके सुंदर चरित्र और पवित्र लीलाएं मरने वाले प्राणियों के लिए अमृत के समान दिव्य जीवन प्रदान करने वाली हैं। उनके श्रवण मात्र से समस्त पापों का नाश हो जाता है। आपने अपनी इन लीलाओं से समस्त भूमंडल को व्याप्त कर रखा है तथा गुणों का गान करने वाले देवताओं द्वारा भी आपकी स्तुति की गई है, जो सबके आदि हैं परंतु जिनका आदि कोई नहीं है, जो अजर रूप धारण करने वाले, जिनके गले में हार और मस्तक पर किरीट शोभा पाता है।
जो कामदेव की भी कांति को लज्जित करते हैं। साक्षात भगवान शिव जिनके चरण कमलों की सेवा में लगे रहते हैं तथा जिन्होंने अपने शत्रु रावण का बलपूर्वक वध किया है, वे रघुनाथ जी सदा ही विजयी हों। Brahma आदि संपूर्ण देवताओं ने इस प्रकार स्तुति करके विनीत भाव से श्री रघुनाथ जी को बारंबार प्रणाम किया। महायशस्वी श्री रामचंद्र जी देवताओं की इस स्तुति से बहुत संतुष्ट हुए और उन्हें मस्तक झुकाकर चरणों में पड़े देख बोले, देवताओं, तुम लोग मुझसे कोई ऐसा वर मांगो जो तुम्हें अत्यंत दुर्लभ हो तथा जिसे अब तक किसी देवता, दानव, यक्ष और राक्षस ने भी नहीं प्राप्त किया हो। देवता बोले, स्वामिन, आपने हम लोगों के इस शत्रु दशानन का जो वध किया है, उसी से हमें सब उत्तम वरदान प्राप्त हो गए हैं। अब हम यही चाहते हैं कि जब जब कोई असुर हम लोगों को कलेश पहुंचावे, तब तब आप इसी तरह हमारे उस शत्रु का नाश किया करें। वीरवर भगवान श्री रामचंद्र जी ने बहुत अच्छा कहकर देवताओं की प्रार्थना स्वीकार की और फिर इस प्रकार बोले, देवताओं, तुम सब लोग आदरपूर्वक मेरे वचन सुनो। तुम लोगों ने मेरे गुणों को ग्रथित करके जो यह अद्भुत स्तोत्र बनाया है, इसका जो मनुष्य प्रातःकाल तथा रात्रि में एक बार प्रतिदिन पाठ करेगा, उसको कभी अपने शत्रुओं से पराजित होने का भयंकर कष्ट नहीं भोगना पड़ेगा। उसके घर में दरिद्रता का प्रवेश नहीं होगा तथा उसे रोग नहीं सताएंगे। इतना ही नहीं, इसके पाठ से मनुष्यों के उल्लासपूर्ण हृदय में मेरे युगल चरणों की गाढ़ भक्ति का उदय होगा। यह कहकर नरदेव शिरोमणि श्री रघुनाथ जी चुप हो गए तथा संपूर्ण देवता अत्यंत प्रसन्न होकर अपने अपने लोक को चले गए। इधर लोकनाथ श्री रामचंद्र जी अपने विद्वान भाइयों का पिता की भांति पालन करते हुए प्रजा को अपने पुत्र के समान मानकर सबका लालन पालन करने लगे। उनके शासनकाल में जगत के मनुष्यों की कभी अकाल मृत्यु नहीं होती थी। किसी के घर में रोग आदि का प्रकोप नहीं होता था, ना कभी इर्ति दिखाई देती थी, न शत्रु से कोई भय होता था और वृक्षों में सदा फल लगे रहते थे। पृथ्वी पर अधिक मात्रा में अनाज की उपज होती थी। स्त्रियों का जीवन पुत्र पौत्र आदि परिवार से सनात रहता था। उन्हें निरंतर अपने प्रियतम का संयोग जनित सुख मिलते रहने के कारण विरह का कलेश नहीं भोगना पड़ता था।
सब लोग सदा श्री रघुनाथ जी के चरण कमलों की कथा सुनने के लिए उत्सुक रहते थे। उनकी वाणी कभी पराई निंदा में नहीं प्रवृत्त होती थी। उनके मन में भी कभी पाप का संकल्प नहीं होता था। सीतापति श्री राम के मुख की ओर निहारते समय लोगों की आँखें स्थिर हो जाती थी। वे एकटक नेत्रों से उन्हें देखते रह जाते थे। सबका हृदय निरंतर करुणा से भरा रहता था। सदा इष्ट अर्थात यज्ञ यज्ञादि और आपूर्त अर्थात कुएँ खुदवाने, बगीचे लगवाने आदि के अनुष्ठान करने वाले लोगों के द्वारा उस राज्य की जड़ और मज़बूत होती थी। समूचे राष्ट्र में सदा हरी भरी केती लहराती रहती थी। जहाँ सुगमता पूर्वक यात्रा की जा सके, ऐसे क्षेत्रों से वह देश भरा हुआ था। उस राज्य का देश सुंदर और प्रजा उत्तम थी। सब लोग स्वस्थ रहते थे, गौएँ अधिक थी और घास पात का अच्छा सुविधा था। स्थान स्थान पर देव मंदिरों की श्रेणियाँ राम राज्य की शोभा बढ़ाती थी। उस राज्य में सभी गाँव भरे पूरे और धन संपत्ति से सुशोभित थे। वाटिकाओं में सुंदर सुंदर फूल शोभा पाते और वृक्षों में स्वादिष्ट फल लगते रहते थे। कमलों से भरे हुए तालाब वहाँ की भूमि का सौंदर्य बढ़ा रहे थे। राम राज्य में केवल नदी ही सदम्भा अर्थात उत्तम जल वाली थी। वहाँ की जनता कहीं भी सदम्भा अर्थात दंभ या पाखंड से युक्त नहीं दिखाई देती थी। ब्राह्मण, क्षत्रिय आदि वर्णों के कुल समुदाय ही कुलीन अर्थात उत्तम कुल में उत्पन्न थे। उनके धन नहीं, कुलीन थे, अर्थात उनके धन का कुत्सित मार्ग में लय उपयोग नहीं होता था। उस राज्य की स्त्रियों में भी विभ्रम था। विद्वानों में कहीं विभ्रम का नाम भी नहीं था। वहाँ की नदियाँ ही कुटिल मार्ग से जाती थी, प्रजा नहीं, अर्थात प्रजा में कुटिलता का सर्वथा अभाव था। श्री राम के राज्य में केवल कृष्ण पक्ष की रात्रि ही तम से युक्त थी। मनुष्यों में तम, अज्ञान या दुख नहीं था। वहाँ की स्त्रियों में ही रज का संजोग देखा जाता था। धर्म प्रधान मनुष्यों में नहीं, अर्थात मनुष्यों में धर्म की अधिकता होने के कारण सत्वगुण का ही उद्रेक था, रजोगुण का नहीं। धन से वहाँ के मनुष्य ही आनंद थे, मदांध होने से बचे थे। उनका भोजन आनंद अर्थात अनरहित नहीं था।
उस राज्य में केवल रथ ही अनय अर्थात लोह रहित था। राजकर्मचारियों में अनय अर्थात अन्याय का भाव नहीं था। फरसे, फावड़े, चमर तथा छत्रों में ही दंड देखा जाता था। अन्यत्र कहीं भी क्रोध या बंधन जनित दंड देखने में नहीं आता था। जलों में ही जड़ता या जलत्व की बात सुनी जाती थी, मनुष्यों में नहीं। स्त्री के मध्य भाग कटी में ही दुर्बलता और पतलापन था, अन्यत्र नहीं। वह औषधियों में ही कुष्ठ अर्थात कूट या कूट नामक दवा का योग देखा जाता था। मनुष्यों में कुष्ठ का नाम भी नहीं था। रत्नों में ही भेद अर्थात छिद्र होता था। मूर्तियों के हाथों में ही शूल और त्रिशूल रहता था। प्रजा के शरीर में वेद या शूल का रोग नहीं था। रसानुभूति के समय सात्विक भाव के कारण ही शरीर में कंप होता था। भय के कारण कहीं किसी को कंपकपी नहीं होती थी। राम राज्य में केवल हाथी ही मतवाले होते थे, मनुष्यों में कोई मतवाला देखा नहीं गया। तरंगें जलाशयों में ही उठती थी, किसी के मन में नहीं, क्योंकि सबका मन स्थिर था। दान मद का त्याग केवल हाथियों में ही दृष्टिगोचर होता था, राजाओं में नहीं। कांटे ही तीखे होते थे, मनुष्यों का स्वभाव नहीं। केवल बाणों का ही गुणों से वियोग होता था, मनुष्यों का नहीं। दृढ़ बंधोक्ति केवल पुस्तकों में ही उपलब्ध होती थी। लोक में कोई सुदृढ़ बंधन में बंधा या कैद किया नहीं गया था। प्रजा को ही सदा श्री रामचंद्र जी लाड प्यार प्राप्त कराते थे। अपने द्वारा लालित प्रजा का निरंतर लालन पालन करते हुए वे उस संपूर्ण देश की सदैव रक्षा करते थे।